दोस्तों, बॉलीवुड एक ऐसी जगह है जहां महिलाओं से बस अच्छा फिगर मेंटेन करने की उम्मीद की जाती है। वे कितनी भी प्रतिभाशाली हो, मगर एक फिल्म में उसका किरदार सिर्फ ग्लैमरस ही दिखाया जाता है। हालांकि पिछले कुछ समय में ऐसी फिल्में भी बनी जिनमें हमने अभिनेत्रियों को कुछ दमदार परफॉर्मेंस देते हुए देखा है, मगर अब भी उनके किरदार में कमियां रह ही जाती हैं। वहीं अगर कोई अभिनेत्री करियर के पीक पर है तो उससे उम्मीद की जाती है कि वह शादी के लिए रुक जाए। ऐसा कहा जाता है कि एक एक्ट्रेस की शादी और मां बनने के बाद बॉलीवुड में उसके लीड रोल कम ही बचते हैं, मगर यह भी सच नहीं है। ऐसी कितनी अभिनेत्रियां हैं जिन्होंने अपने करियर पर एक ऊंचा मुकाम बनाने के बाद शादी की, मां बनी और फिर भी बॉलीवुड में अपनी जगह बनाए हुए हैं। हाँ, ऐसी भी अभिनेत्रियां रहीं जिन्होंने शादी के बाद अपनी मर्जी से बॉलीवुड से ब्रेक लिया और वह आज भी चाहें तो बॉलीवुड में वापसी कर सकती हैं। आइए इस वीडियो में हम जानते हैं उन एक्ट्रेस के बारे में जिन्होंने अपने करियर की पीक पर आकर शादी करके सबको चौंका दिया था। जिन्होंने अपने करियर की पीक पर आकर शादी करके सबको चौंका दिया था। एक्सप्रेशन क्वीन और मेगास्टार श्रीदेवी, जिन्होंने इंडस्ट्री को कई हिट फिल्में दी हैं, अपने समय की सबसे चर्चित अभिनेत्री थीं। हम चांदनी, मिस्टर इंडिया, खुदा गवाह, चालबाज और लाडला जैसी हिट फिल्मों में उनके शानदार अभिनय को नहीं भूल सकते। हिंदी सिनेमा में अगर राजेश खन्ना के बाद किसी को सुपरस्टार और मेगा स्टार का दर्जा मिला तो वह श्रीदेवी ही थीं। एक टाइम था जब उन्हें अपने को स्टार अमिताभ बच्चन जितनी ही फीस मिलती थी। हर निर्देशक और निर्माता उन्हें अपनी फिल्मों में लेने के लिए मुँहा मांगी फीस अदा करने को राजी हो जाया करते थे। उन्हीं निर्माताओं में से एक बोनी कपूर थे, जिन्हें श्रीदेवी बहुत पसंद थी। उन्होंने श्रीदेवी का उस समय साथ दिया जब वह अकेली थीं। बस यही बात श्रीदेवी को पसंद आ गई और उस समय जब वह अपने करियर की ऊंचाई पर थी, उन्होंने बोनी कपूर से शादी कर सबको चौंका दिया। सलमान खान और bhagyashree की डेब्यू फिल्म मैंने प्यार किया थी। फिल्म में bhagyashree को बहुत पसंद किया, लेकिन सिर्फ 19 साल की उम्र में उन्होंने हिमालय दासानी से शादी कर सबको चौंका दिया था। कई लोगों ने कहा कि उन्होंने अपने करियर को गंभीरता से नहीं लिया। शादी के बाद bhagyashree इंडस्ट्री से एकदम गायब ही हो गईं। उन्होंने अपनी पहली फिल्म से अपने अभिनय से लोगों के दिलों को जीता, लेकिन वह घर बसाने का फैसला कर चुकी थीं। उन्होंने एक इंटरव्यू में भी बताया था कि जिस इंसान से वह सबसे ज्यादा प्यार करती थीं, उन्होंने उसके लिए अपने करियर को छोड़ा दिया।
नीतू सिंह ने बॉलीवुड में अपने पैर बचपन से जमा कर रखे थे। वह अपने समय की बेस्ट एक्ट्रेसेस में से थीं, जिनका चार्म ही अलग था। उन्होंने अपने समय में कभी-कभी याराना, अमर अकबर एंथनी, यादों की बारात, दीवार जैसी बेहतरीन फिल्मों में अपने अभिनय के जादू से लाखों दिलों को जीता। कपूर खानदान के चिराग आशी कपूर के साथ उनकी केमिस्ट्री बहुत पसंद की जाती थी। एक फिल्म के दौरान दोनों करीब आए और सिर्फ 21 साल की उम्र में अपने करियर में एक से बढ़कर एक फिल्में देने के बाद नीतू सिंह कपूर बन गई। शादी के बाद उन्होंने फिल्मों से जल्दी रिटायरमेंट ले लिया। हालांकि साल 2009 में लव आजकल उन्होंने एक छोटे से कैमियो रोल से फिल्मों में वापसी की थी।